बिग बॉस फेम निकी तमभूली इस वक्क खत्रों के खिलाडी सीजन ग्यारा में हिस्सा लेने के लिए केप टाउन में हैं खत्रों के खिलाडी की सभी कंटेस्टेंट केप टाउन पहुत चुके हैं और यहाँ शोग की शोटिंग भी शुरू हो चुकी है इसे भी शोग की कंटेस्टेंट निकी तमभूली अपनी होट तस्वीरों को लेकर काफी चर्चा में बनी हुई है केप टाउन से निकी के यह तस्वीरे काफी वाइरल हो रही है ब्लैक पिक नी पहने समंदर किनारे पोस देते वे निकी काफी अट्रेक्टिव और होट लग रही है इस पिक में निकी के साथ हैंसम हंक वरुन सूध और विशालादित सिंग भी नज़र आए तीनों का या बीच किनारे पोस देते वे तस्वीर काफी वाइरल हो गई तस्वीरों को शेयर करते वे निकी ने कैप्शन में लिखा है कैप टाउन में मेरे देसी बॉइस फैंस निकी के इन तस्वीरों को काफी पसंद कर रहे हैं और साथी लाइक और कुमेंट्स के जरीए अपनी प्रतिक्रिया भी दे रहे हैं वहीं इससे पहले निकी दंबोली ने रेट करकी ड्रेस पैने अपनी बेहत खूपसर तस्वीरें शेयर की थी तस्वीरों में निकी का गौजिस अंदास नजर आया और इन तस्वीरों को शेयर करते वे निकी ने अपना कमबैक बताया था निकी ने तस्वीरों को शेयर करते वे लिखा था चमतकार गर्व करने वाले प्रानी होते हैं वे उनके सामने खुद का कुलासा कभी नहीं करते जो बरोसे पर यकिन नहीं करते इसी के साथ निकी ने हैश्टेग में लिखा था Believe, Comeback, Dare to be Different, Dare to be Overcome वही कैप टाउन से निकी की मोनोकोनी वाली तस्वीरे भी काफी वारल हुई थी तस्वीरों में ब्लू प्रिंटेट मोनोकोनी पहने निकी बेहत होट लग रही थी आपको बता दे निकी को Big Boss 14 से पहचान मिली Big Boss में नजर आने के बाद उनके fan following काफी बढ़ गई है वही हाल है में निकी ने अपने भाई को खो दिया था जिसके जाने से निकी बेहत तूट गई थी लेकिन अपने आपको समालते वे निकी कुछी दिनों बाद कैप टाउन के लिए रवाना हो गई और अब कैप टाउन से अपने इस अंदास को लेकर वो काफी सुर्खियों में बनी हुई है तो दोस्तों आपको निकी तंबोली का ये अंदास कैसा लगा हमें कॉमेंट करके जरूर बताए और वी लेटे से अपड़ेट्स के लिए सस्क्राइब करें कर जब थब रहे